इस्राइल से यूद में गाजा की जमीन पिछले 10 महीनों में बंजर बन चुकी है अब यहां खंडर है, सन्नाटा है, गोलियों और बम की वाजों की गूंज है भारी भरकम अबादी से लैस एक शेर अब मलबे से लेकर शम्शान बन गया है ऐसी है शंका है कि अबी भी गाजा की तबाई के दिन बाकी है जहां इस्राइल अपने मन्सूबों के पूरा होने तक गाजा में हमले कर रहा है तो वहीं गाजा में हमास समूग की घहराई इतनी ज़्यादा है कि इसराइल के लिए उसे जड़ से खतम करना नाक का सवाल बन गया है तबाह हो चुके गाजा में अब हमास लड़ाके और इसराइली फोज ही मलबो की योट लिए एक दूसरे पर हमला वर हैं खंड़र हिमारतों में अपना आस्थाइ ठिकाना बना चुके हमास लड़ाके चुन-चुन कर इसराइली बलो को शिकार बना रहे हैं इसराइली सैनिक ही नहीं बलकि उनके सैने साजो समान भी लड़ाकों की हिट लिस्ट में शुमार है लडाके चिपकर इस्राइली सैनिकों को अपने रडार में आने के बाद सीधे सटिक हमले में डेर कर देते हैं वहीं घात लगाए बैठे लडाके इस्राइली फोश पर अचानक से गोलियों की बोचार कर मार गिराते हैं हाली में मास ने अपने हमले का एक फोटेज जारी किया है इसमें दो लडाके टूटी फूटी मारतों में चीपे दिखते हैं जो बाहर की और जहांक कर इस्राइली मर्कवा टेंक पर हमला करने की रणीती बनाते हैं इसके बाद दोनों लडाके अपने कंदे पर रोकेट लॉंचर को रखते हैं फिर संक्री गली से गुजरने के और इशारा करते हैं इस दोरान वैं अपने आस पास भी नजर गुमा कर चारो और देखते हैं ताकि वैं इसराइली फोट का टार्गेट बन जाएं दरसल गाजा की खंडर बन चुकी खाली मारतों में कौन घात लगा कर बैठा है इसका अंदाजा कोई लगा नहीं सकता है इसके बाद दोनों लड़ाके बेहत सावजानी से और फुक फुक कर कदम रखते हुए टैंक के बेहत नजदीक पहुँच जाते हैं इसके बाद एक लड़ाका पेड के पीछे तो दूसरा दिवार से छिप कर इसराइली टैंक पर निशाना लगाता है दो इसराइली टैंकों पर एक-एक कर वार करते हैं जिससे दोनों टैंक में जबर्दस ब्लास्ट हो जाता है वीडियो में देखा जा सकता है कि लड़ाकों का दोनों इसराइली टैंकों को उड़ाने के बाद खुशी का ठिकाना नहीं रहता है दोनों लड़ाके हमले के तुरंद बाद वापस खंडर इमारत में गुश जाते हैं अपने सटीक हमले के बाद सुरक्षित वापस लोटने से वे काफी खुश दिखते हैं दोनों लड़ाके हमला कर खुशी जाहिर करते हैं अक्सर गाजा में फिलिस्तिनी लड़ाके किसी इसराइली टैंक या सैनने लक्षे पर हमला करने पर चिलाते हैं कभी-कभी लड़ाके खुशी से उचल पड़ते हैं तो कभी-कभी कुरान की आयते पड़ते हैं मगर अलकसम और अलकुदस विग्रेट के लड़ाकों से जुड़े एक जोईंट ओप्रेशन में एक लड़ाकू ने कुछ अलग किया उसे रहते हुए सुना गया समू ने बताया कि गाजा शेयर के पूर्व में शुजईया पड़ोस पर ये हमला किया गया ऐसा दावा है कि हमास लड़ाकों ने इसराइल के लगबग 30% टैंक वेड़े को नस्ट कर दिया है ऐसे में सवाल उठना लाजमी है कि इसराइल का सबसे खतरनाक मरकुवा टैंक गाजा में आकर क्यों कमजोर पड़ गया है तो इसका जवाब ये है कि हमास लड़ाके शेहरों की संक्री गलियों में छीपे होते हैं ऐसे में उन्हें निशाना बनाने के लिए मरकुवा टैंक को इन तंग रास्तों से उकर गुजरना पड़ता है इस दोरान वे घात लगाकर किये जाने वाले हमलों में काफी कमजोर कड़ी बन जाते हैं मरकुवा टैंक करीब से किये गए हमलों से खुद को बचा नहीं पाता है ऐसे में खंडर बन चुके गाजा में इस्राइली टैंक बेशर साबित हुए है झाले हमलों में झाले हमलों में जाता है